प्रकाश राजभर जी बहुत बड़बोले नेता हैं और वो भारतीय जनता पार्टी के लिए बार बार मुसीबत भी बनते हैं और चूंकि उनका एक अपना समाज है उसके वोट भी लेके आते हैं और इसलिए उन्होंने बोल दिया। और मुझे नहीं लगता कि कोई भी राजनीतिक दल जब इस तरह का काम करता है तो ऐसे बोल के करता होगा, लेकिन चूंकि उनकी आदत है वो पचा नहीं पाए। लेकिन एक बड़ी रोचक बात है जो मुझे लगता है कि ये इतनी बात जातियों की चर्चा की हो गई है और देवाशीष बार बार कह रहे हैं कि ब्राह्मणों को सबसे ज्यादा जिसको कहते हैं संसाधनों पर कब्जा है। अनिल यादव कहते हैं कि नहीं नहीं यादव नहीं ले जा पाए समाजवादी पार्टी के राज में। उत्तर प्रदेश को लेकर देश में क्या स्थिति है उसका आंकड़ा अभी आएगा क्योंकि जातीय जनगणना बंद है, लेकिन उत्तर प्रदेश को लेकर एक बड़ा रोचक आंकड़ा है। अब जब आप दलितों का और पिछड़ों का पैक खत्म कर चुके हैं, यानी यादव अलग है, कुर्मी अलग है, अति पिछड़े अलग है और अब तो सर्वाधिक पिछड़ा भी हो जाएगा, ऐसे ही दलितों में भी जाटों के अलावा दूसरी जातियां हैं, तो उत्तर प्रदेश में जो सबसे ज्यादा प्रतिशत वाली जाति है वो ब्राह्मण है। और उत्तर प्रदेश की वो जाति वो जाटव और यादव से भी ज्यादा है। ये सभी पार्टियों के नेता बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन उसकी चर्चा इसलिए नहीं करते हैं कि वो बैकफायर करता है, एक जो बार बार मनुवाद ब्राह्मणवाद कहा जाता है, संसाधनों पर कब्जा कहा जाता है। लेकिन जो दूसरी चीज है कि ओम प्रकाश राजभर आज ये बोल रहे हैं, मोहन राव भागवत संघ प्रमुख, ये दो साल पहले की अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा में उन्होंने कहा कि आप एक शमशान, एक मंदिर, एक कुआं हिंदू के लिए करिए और आप दलित के घर जाकर बात करिए। दस दिन के करीब वो बिहार में रहे, यही बात दोहराते रहे। अभी लखनऊ में संघ के दो बड़े अधिकारियों की बैठक हुई जिसमें उन्होंने यही कहा और कई मंत्रियों को फटकार लगाई गई। यहां तक कि सरकार को बोला गया कि अगर आपके नेता उन बस्तियों में, उन गांवों में, उन घरों में नहीं जा पा रहे हैं तो आपकी कोई योजना, कितनी भी बड़ी योजना सफल नहीं होने वाली है। और तीसरी जो सबसे बड़ी बात है, जिसको बार बार मैं कहता हूं कि नकारा नहीं जा सकता है कि अटल आडवाणी जोशी वाली बीजेपी नहीं है, ये नरेंद्र मोदी और अमित शाह वाली बीजेपी है। और इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता के तौर पर केशव मौर्य भी उभर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का लगभग हर दूसरा सांसद वो या तो पिछड़े में होगा या अति पिछड़े में होगा, सबसे ज्यादा वोट उनको मिल रहे हैं। तो लेकिन इस तरह की चीजों से मिलेगा क्या? तो मेरा यह मानना है कि अगर वो एम्पावरमेंट कर रहे हैं, अगर वो सीटों के टिकट के बंटवारे में और मंत्रिमंडल के साथ पार्टी में भी वो जगह देने में कामयाब होते हैं तो शायद उनको इसका फायदा मिलेगा। ये सिर्फ राजनीतिक बहस भर नहीं है।
जी।